छठ पूजा समिति सदस्यों ने उपायुक्त राहुल कुमार सिन्हा और मेयर सुनील पासवान से मुलाकात कर उन्हें आवेदन सौंपा और छठ पर्व को देखते हुए शहर व घाटों के साफ सफाई की मांग की। इस बाबत पूजा समिति के नवीन सिन्हा ने बताया कि कल की बैठक में लिए गए निर्णय के आलोक में आज उपायुक्त और मेयर को 18 छठ घाटों की सूची सौंपी गई है और पूजा के पूर्व साफ सफाई व्यवस्था सुनिश्चित कराए जाने की मांग की गई है। कहा कि हर वर्ष की तरह इस वर्ष भी साज सज्जा की व्यवस्था की जाएगी, वहीं किसी छठ व्रती को समस्या न हो इसका ख्याल रखा जाएगा।
आज Giridih छठ पूजा समिति की ओर से माननीय उपायुक्त महोदय Giridih और नगर निगम के महापौर को सभी छठ पूजा समिति की ओर से एक आवेदन दिया गया। उस आवेदन में शहर और ग्रामीण क्षेत्रों को मिलाकर 18 घाटों की सूची सौंपी गई है। इन घाटों की साफ सफाई समय के पूर्व हो जाए, यही पूजा समिति ने आग्रह किया है। और हर वर्ष की भांति इस बार भी छठ पूजा में जो साज सजावट पूजा समिति की ओर से करती है वो की जाएगी, ताकि किसी भी छठ व्रतियों को जब नदी में अर्घ देने के लिए आए तो उनको कोई परेशानी का सामना न करना पड़े। इसके लिए हम लोगों ने सभी छठ पूजा समिति, उपायुक्त महोदय और नगर निगम के महापौर से आग्रह किया है। उन्होंने आश्वासन दिया है कि निश्चित रूप से इस बार साफ सफाई का कार्य छठ पूजा के पूर्व समय रहते कर लिया जाए।
इधर मेयर सुनील पासवान ने कहा कि प्रतिनिधियों ने दीपावली के बाद सफाई कार्य शुरू करने के बजाय इससे पूर्व सफाई कार्य शुरू कराए जाने की मांग की है। निश्चित रूप से इनका कहना ठीक है, हमारे कर्मी भी निरंतर प्रयास में हैं और सफाई कार्य जारी है। कहा कि जल्द ही सभी सर्कल प्रभारी और उपनगर आयुक्त के साथ बैठक कर निर्णय लेंगे। सभी छठ घाटों की साफ सफाई समय रहते करा ली जाएगी। इस शिष्टमंडल में विश्वनाथ शर्मा, उमाशंकर सिंह, सतीश साव, दीपक शर्मा, अनिल मिश्रा, खोखंदा, रामजी प्रसाद यादव आदि लोग उपस्थित थे।
पंडालों में जा जा करके रोड की साफ सफाई करने का निगम के कर्मी किए। और साथ ही साथ जैसे ही दिवाली और छठ आ रहा है, अभी इसके प्रतिनिधि मंडल लोग हमारे पास आए थे, ये लोगों ने ज्ञापन दिया है कि किससे आप दिवाली के बाद जो काम शुरू करते हैं वो पहले ही शुरू कर देने से सभी सारे घाटों को साफ सफाई हो जाएगी। निश्चित रूप से उनका कहना और मानना ठीक है, लेकिन हमारे कर्मी भी निरंतर प्रयास में है और साफ सफाई की व्यवस्था चालू है। और हम इसी बीच में अपने जितने भी सर्किल प्रभारी है और अपने उपनगर आयुक्त की एक मीटिंग कॉल करके हम बुला करके इसमें जो डिसीजन लेते हैं और जितना जल्द होगा और सभी छठ घाटों की साफ सफाई करवाई जाएगी।